टीचर्स का हाल कैसा है? पंजाब में ये देखिए कि वो अपने ही सब्जेक्ट को सही से नहीं लिख पाते हैं. प्रदेश के शिक्षा मंत्री दलजीत सिंग चीमा ने अध्यापकों का टेस्ट ले लिया. तो शिक्षकों ने अपने ही लिखी लाइनों में कई तरह की गलतिय पर हो रही है. दरसल ये नौबत इसलिए आई क्योंकि पंजाब में दस्वी के नतीजे इस बार भी खराब आये थे. नतीजों की परताल करने के लिए अलग-अलग विशों के अध्यापकों के टेस्ट लिये गए. टेस्ट के बाद अध्यापकों के साथ बातचीत करते तो उन्हें प्रमोशन नहीं दिया जाएगा. बच्चों में फेल होने का डर खत्म हो गया है. इसलिए वो पढ़ाई में ध्यान नहीं देते हैं. इसके साथ ही अध्यापकों का कहना है कि उनको ऑप्शनल सब्जेक्ट ही मिल गए है. जिसकी वज़से वो अपने विशर पर ध्यान नहीं दे पाते. यह पहला मौका नहीं है कि जब पंजाब में दसवी और बारवी के नतीजों को लेकर अध्यापकों की क्लास ना लगाई हो. इससे पहले पिछले साल अंग्रेजी में नतीजे अच्छे ना आने के कारण अध्यापकों को बुलाया गया था.